दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्यूंकि हम लाते रहते हैं नए-नए बिजनिस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला के लिए नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल में आज मैं आपको सिल्वर पेपर प्लेट डोना थाली बनाने के लिए जो रौ मेटीरियल लगता है उसके बारे में बताऊंगी कैसे आप ये बिजनस शुरू कर सकते हैं सिल्वर पेपर बनाने के लिए आपको कौन से रौ मेटीरियल की ज़रूरत होगी उसके कीमत क्या है और आप इसे मार्केटिंग कैसे करेंगे आदी सभी चीजों के बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट कर करें में आपको सबसे पहले जान करें तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं पहले प्लास्टिक की प्लेट्स अधिक इस्तिमाल होती थी लेकिन पर्यावन का ध्यान रखते हुए गवंबर ने प्लास्टिक से बनी हर चीज को बैन कर दिया है सिल्वर पेपर प्लेट टोना की मांग बढ़ गई है मांग अधिक होने के कारण सिल्वर पेपर प्लेट की मनुफेक्टरिंग भी काफी ज्यादा मात्रा में होने लगी है जिससे इसके रौ माटीरियल की डिमांड भी बढ़ गई है और इसका रौ माटीरियल त्यार करने वाले भी बहुत कम है, इस तरह सिल्वा पेपर प्लेट के लिए ये रऊ माटीरियल बनाने के बिजनस में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है, और इस में कॉमपिटिशन भी बहुत कम है, तो दोस्तों आप भी लैमिनेटिंग सिल्वो पेपर रोल बनाने का बिसनस शुरू करके हर महीने लाखो रुपे कमा सकते हैं कौन सा रॉम माटीरिल और मशीन की जरूरत होगी रॉम माटीरिल में मेजर परकार का पेपर यूज होता है पहला है सिल्वो पेपर और दूसरा है ब्राउन पेपर इसके लावा लैमिनेशन करने के लिए आपको गम यानि की गलू की जरूरत होगी सिल्वो पेपर जीएसेम में आता है जिसका मतलب होता है ग्राम पर स्केर बीटर मतलब जतना ज्यादा GSM होगा उतना अच्छा आपका पेपर होगा और उतनी अच्छी क्वालिटी की आपकी प्लेट बनेगी आपको अपने शहर में मार्किट में देखना होगा कि वहाँ सिल्वा पेपर प्लेट थाली डोना बनाने वाली किस क्वालिटी की रौ माटीरियल का उप्योग ज्यादा करते हैं और फिर उस हिसाब से आप रौ माटीरियल त्यार कर दे सकते हैं यह मशीन अलग-अलग शमतागी होती है इस कारण यह मशीन अलग-अलग प्रोडक्शन करती है जैसे की 100 किलो प्रती घंटा, 200 किलो प्रती घंटा, 200 किलो प्रती घंटा और इस बिजनस के लिए कम से कम लेवर की ज़रूरत होगी आईए जानते हैं कैसे बनता है लेमिनेटर सिल्वो पेपर रोल मशीन में ब्राउन पेपर और सिल्वर पेपर को उनकी जगा लगा दिया जाता है फिर दोनों पेपर को आपस में चिपकाने के लिए गूंद का प्योग किया जाता है इसमें जितने मातरा में गूंद लिया जाएगा उतनी ही मातरा में पानी मिलाया जाता है जैसे की एक किलो गूंद में एक किलो पानी मिलाया जाता है अब मशीन चलाते हैं और गूंद को सिल्वर पेपर में उपर से निश्चित मातरा में मग से डाला जाता है इसके बाद दोनों पेपर आपस में चिपकते हैं और आगे सरकते जाते हैं और उसके निरधारित जगे पर रोल में कठा होते जाते हैं जिस मशीन में साथ में कटर भी होती है तो उसमें फिट किये हुए साइस के अनुसार पेपर कट कर रोल होती जाती है इस परकार के मशीन में कटर को फिट करने के लिए धाई दिया होता है जिससे आप अपने पसंद के अनुसार के साइज 22, 24, 28 इंच में काट कर मटीरियल त्यार कर सकते हैं मशीन को अपरेट करने का तरीका मशीन के सैलर से आपको मिल जाएगा एक बार सीखने के बाद आप आसानी से इसे चला लेंगे मशीन और रो मटीरियल के लिए आपको अपने स्थानिय मार्केट में पता करें अगर आपने वहां नहीं मिलता तो गूगल पर सर्च करें या फिर इंडिया मार्ट से भी खरीद सकते हैं इसके लिए आपको ट्रांस्पोर्टेशन खर्च देना होता है जो किलो मिटर के हिसाब से तै होती है और जहां से मशीन खरीदेंगे वो आपको रो मटीरियल और मशीन को चलाने की पूरी जानकारी देंगे और कई कमपनिया मशीन खरीदने पर डिसकाउंट भी देती है तो आप अपने बजट के अनुसार इसका चुनाव करें जानकार सकत्ते है पर जो आपको उर्चेसर ठ perspectives ऐसकाउंगे तो आते है तो आपकोация देख सानकार सच्छर अपको साद के एस करें आपको के इसकाउंगे जापको झाल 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 पेपर प्लेट, डोना, थाली, का उप्योग, सबी शेत्र में किराना, दुकानों, होटल्स और शादी बेहा के ट्रिन, सर्विस वाले, और टी, कॉफी and snack center वाले करते हैं क्योंकि इसकी मांग ज्यादा है तो इसे आप असानी से paper plate डोना थाली बनाने वाले लोगों से संपर्क कर अपना product supply कर सकते हैं और अपने business को India Mart Just Dial Trend India Export India आधी की website पर register कर सकते हैं जहां से paper plate थाली दोना बनाने वाली company आप से खुद contact कर आपका product खरीच सकती है ये business लगू शेतर के अंतरगत आता है सरकार कोई भी नया website के शुरू करने इपर पच्ची परसन सबसेडी भी देती है आज की इस वीडियो में इतना ही उमीद है आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी लाइक कुमेंट करके ज़रूर बाताना धन्यवाद